जय श्री केदार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं महादेव की कृपा से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं केदारनाथ की यात्रा पर हमें क्या-क्या सामान लेकर जाना चाहिए जिससे कि हमें कोई भी परेशानी ना हो, क्योंकि केदारनाथ की यात्रा एक ऐसी यात्रा होती है जिसमें सबसे ज़्यादा मौसम में बदलाव होता है। कभी बारिश होती है तो कभी तेज धूप होती है, तो कभी हमें स्नोफॉल देखने को मिलता है। और सबसे ज़्यादा परेशानी तो तब आती है जब हमारा सामना तेज बारिश से हो जाता है। तो उन सबको लेकर हमारे मन में बहुत सारी कंफ्यूजन होती है। अगर यात्रा करने से पहले आपने सही तरीके से बैग पैक नहीं किया है तो आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। फिलहाल लोगों के बीच ऐसी बहुत कम वीडियोस हैं या बहुत कम ऐसे लोग हैं जो इस बात को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हों कि आपको क्या-क्या सामान लेकर जाना चाहिए जिससे कि हमें कोई भी परेशानी ना हो। अक्सर जल्दबाजी के चक्कर में कोई ना कोई इंपॉर्टेंट चीज़ छूट ही जाती है जिसे बाद में रास्ते में या फिर सोनप्रयाग पहुंचकर खरीदना पड़ता है। तो इससे अब होता ये है कि एक तो सामान भी महंगा मिलता है, क्वालिटी भी अच्छी नहीं रहती और महंगा होने की वजह से हमारा बजट भी बिगड़ जाता है। तो वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, तो बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वरना कोई भी इंपॉर्टेंट बात आपसे छूट सकती है। तो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। मैं आपको एक सटीक जानकारी देने की कोशिश करूंगा कि आपको केदारनाथ जाने के लिए एक परफेक्ट बैग पैकिंग की प्लानिंग कैसे करनी है। वीडियो को फ्यूचर में भी देख सकें इसके लिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें ताकि ये वीडियो आपकी प्लेलिस्ट में हमेशा के लिए सेव हो जाए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलें ताकि महादेव का आशीर्वाद आप पर भी हमेशा बना रहे। हर हर महादेव। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। मैं जो बताने वाला हूं आप उसे किसी नोटबुक में नोट करते चलें ताकि आप जब भी बैग पैकिंग करें तो उस लिस्ट के हिसाब से करते चलें। तो सबसे पहले बात करते हैं, आप अपनी डेट ऑफ जर्नी के अकॉर्डिंग चारधाम यात्रा का रजिस्ट्रेशन जरूर से करवा लें क्योंकि इसके बिना आप यात्रा नहीं कर पाएंगे। और उसका पीडीएफ अपने मोबाइल पर सेव कर लें या फिर प्रिंट आउट निकाल कर भी अपने साथ रख सकते हैं। इसके अलावा आप डायरेक्ट हरिद्वार या ऋषिकेश पहुंचकर भी अपना यात्रा रजिस्ट्रेशन बनवा सकते हैं। अब हम सेकेंड बात करते हैं कपड़े को लेकर, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। आप किसी भी टाइम पर जाएं, चाहे मई जून हो या फिर सितंबर अक्टूबर पर जा रहे हो, तो आपको अपने साथ गर्म कपड़े जैसे कि विंटर जैकेट ज़रूर से लेकर जानी होगी, क्योंकि ऊपर केदारनाथ में कड़ाके वाली ठंड होती है जिसे आप सहन नहीं कर पाओगे। आप ये ना सोचें कि रास्ते में तो आपको गर्मी लग रही है तो आपको मंदिर में भी गर्मी ही लगेगी, लेकिन मैं आपको बता दूं वहाँ पे बहुत सर्दी रहती है। कभी-कभी वहाँ का टेम्परेचर माइनस में भी चला जाता है, तो आपको अपने साथ गर्म कपड़े जरूर से लेकर जाने होंगे, खास तौर पर विंटर जैकेट। इसके अलावा टी शर्ट या शर्ट पहनने की बजाय वार्मर जिसे इनर भी कहते हैं ज़रूर से वेयर करें। ट्रैकिंग करते समय आप जीन्स या टाइट पैंट बिल्कुल भी ना पहनें, इसकी जगह पर आप पैंट या फिर लोअर यूज़ कर सकते हैं, आपको ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा क्योंकि 20 से 22 किलोमीटर की केदारनाथ की ट्रैकिंग आपको करनी होती है। इसके अलावा आप gloves, winter cap, warm socks ज़रूर से कैरी करें। ये सभी एक इसेंशियल आइटम होते हैं। जब वहाँ पर बर्फीली हवाएं चलती हैं तो विंटर कैप और ग्लव्स आपकी बहुत हेल्प करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं बारिश के लिए आपके पास रेनकोट या छाता होना बहुत ज़रूरी है। बढ़िया से बढ़िया क्वालिटी की रेनकोट होनी चाहिए, तो उसे आप अपने साथ लेकर ज़रूर जाएं, उसे बिल्कुल भी मत भूलिएगा। क्या है कि वहाँ की हवा ही कुछ ऐसी है, कभी भी मूसलाधार बारिश होने लगती है। फिर हम बात करते हैं शूज़ को लेकर, जिसको लेकर सबसे ज़्यादा सभी लोग कंफ्यूज रहते हैं। वैसे तो आप ट्रैकिंग शूज़ या स्पोर्ट शूज़ कुछ भी पहनकर जा सकते हैं, पर मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अच्छी क्वालिटी के ट्रैकिंग शूज़ ही बाय करें और लेकर जाएं। मैं खुद पर्सनली ट्रैकिंग शूज़ ही वेयर करता हूं। आप अपने साथ एक सेट स्लीपर का भी रख सकते हैं। रिटर्न आते समय या फिर केदारनाथ मंदिर के आसपास घूमने के लिए आप स्लीपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके पैरों को ज़्यादा रिलैक्स रहेगा, तो वो आप अपनी सुविधा के हिसाब से रख सकते हैं। अब हम बात करते हैं ट्रैवलिंग बैग को लेकर। तो ट्रैवलिंग बैग आपके पास कम से कम दो होने चाहिए, एक बड़ा वाला बैग और एक दूसरा छोटा वाला लाइट वेटेड बैग। बड़ा वाला बैग जिसमें आपके मोटा मोटा सामान आ जाएगा और जो छोटा वाला बैग है उसके अंदर छोटा सामान रखना होगा, जैसे कि मेडिसिन, चार्जर, पावर बैंक और थोड़ा बहुत खाने का सामान। अब आपका जो बड़ा वाला एक्स्ट्रा सामान वाला बैग है उसे आपको अपने साथ लेकर टेम्पल तक जाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं होगी। आप उसे गौरीकुंड या सोनप्रयाग में क्लॉक रूम या लॉकर में रख सकते हैं। लॉकर के चार्जेस बैग के साइज के अकॉर्डिंग 50 से 100 रुपए पर 24 आवर्स के लिए होते हैं। फिर बात आती है केदारनाथ की यात्रा पर जाते समय आपको कौन कौन सी दवाई लेकर जानी चाहिए, क्योंकि बहुत से यात्री अपने साथ दवाई लेकर जाना भूल जाते हैं, जिनको बाद में बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर आपकी कोई मेडिसिन चल रही है जैसे कि अस्थमा या डायबिटीज या बीपी वाली, तो अपने साथ जरूर से कैरी करें। इसके अलावा pain killer, fever, loose motion, cough syrup, cold, Vicks inhaler, Disprin, Moov spray, bandage, knee cap जरूर से कैरी करें। तो ऐसी बहुत सारी दवाइयां हैं, आप मेडिकल स्टोर से अलग अलग पैकेट में रखवा कर पैक कर लवा लीजिए और पैकेट में नाम लिख दीजिए, ये बहुत ज़रूरी होती है। और अगर आपकी कोई मेडिसिन नहीं चल रही है तो भी आप पेन किलर और मूव स्प्रे साथ में ज़रूर से लेकर जाएं, क्योंकि जब आप 20 से 22 किलोमीटर का पैदल ट्रैक करेंगे तो आपकी बॉडी के कई सारे जॉइंट्स खुलते चले जाएंगे, तो आपको जॉइंट्स में पेन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो वहां पर आपको पेन किलर, मेडिसिन और मूव स्प्रे बहुत हेल्प करेंगे, क्योंकि केदारनाथ यात्रा पर जाते समय आपको कभी तेज धूप तो कभी तेज बारिश और रात के टाइम पर माइनस में टेम्परेचर चला जाता है, तो बहुत ज्यादा परेशानी आती है बॉडी में। इसलिए आपके पास दवा होगी तो आप उसे आसानी से ले भी सकते हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और इसमें जो फीवर वाली और पेन किलर वाली दवा है उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इसके साथ ही साथ आप अपने साथ कपूर, face wash, Vaseline, Boroplus, moisturiser cream, sunscreen, hand sanitiser, hand wash, hair oil, soap, toothbrush, small towel जैसी चीज़ें भी लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो आपका छोटा वाला बैग है उसमें आपको कैरी करनी होगी।
इसके साथ ही साथ आप इलेक्ट्रॉल, ग्लूकॉन डी भी कैरी करें, ये बहुत हेल्प करेगा। अगर आप पैदल ट्रैक कर रहे हैं तो आप धीरे धीरे ब्रेक लेकर चलें ताकि आपको कम थकान हो। इसके अलावा अगर किसी को भी अस्थमा या बीपी की प्रॉब्लम है तो वो लोग ट्रैक करना अवॉइड करें। उसके लिए दूसरे ऑप्शन जिसमें घोड़ा खच्चर, पिट्ठू पालकी और Helicopter शामिल है का भी यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि आपके पास एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड, एक मीडियम साइज की टॉर्च और पावर बैंक का होना बहुत ज़रूरी है। आप जहां भी स्टे करेंगे वहां पर लाइट कभी भी जा सकती है, तो उस कंडीशन में टॉर्च आपके बहुत काम आएगा। इसके अलावा पैदल यात्रा करते समय भी टॉर्च आपकी बहुत हेल्प करता है। समय समय पर मोबाइल चार्ज करना पड़ सकता है तो पावर बैंक ज़रूर से कैरी करें। ऐसा पावर बैंक अपने साथ लेकर जाएं जो आपके मोबाइल को दो से तीन बार चार्ज कर सके। जब आप पैदल यात्रा की शुरुआत करते हैं तो सोनप्रयाग या गौरीकुंड से आप स्टिक ज़रूर से बाय कर लें, जो कि आपको तीस से पचास रुपए में मिलेगी। चढ़ाई करते समय उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। जब आप पैदल ट्रैक करेंगे तो आपके पास होना चाहिए पानी, क्योंकि प्यास आपको बहुत लगने वाली है। तो इसके लिए आपको अपने साथ एक बॉटल कैरी करनी होगी। रास्ते में आपको जो झरने मिलेंगे उसका पानी आप पी सकते हैं, वो काफी साफ पानी होता है और वो पानी आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छे से बूस्ट कर देगा और आपको जबरदस्त एनर्जी मिलती रहती है आगे बढ़ते रहने के लिए। तो अब मैंने पानी का सोल्यूशन भी बता दिया है आपको। अब बात कर लेते हैं खाने पीने के बारे में। तो वहां पर आपको बहुत सारे चाय नाश्ते के स्टॉल्स मिल जाएंगे। तो अगर आप नाश्ता करना चाहते हैं, ब्रेकफास्ट करना चाहते हैं तो आप करते हुए चल सकते हैं। हर एक से दो किलोमीटर के बाद आपको खाने पीने के वहाँ पे स्टॉल्स देखने को मिल जाएंगे। जैसे जैसे आप मंदिर की तरफ बढ़ते जाएंगे आपके पास खाने के ऑप्शंस कम होते चले जाएंगे। मैं यहाँ पर आपको टिप्स देना चाहूंगा कि आप जब ट्रैकिंग करें तो हैवी खाना बिल्कुल ना खाएं, नहीं तो ट्रैकिंग करने में प्रॉब्लम हो सकती है। फिर आपके पास ड्राई फ्रूट, सूखा नाश्ता होना चाहिए, जैसे कि नमकीन, बिस्किट, चिप्स, टॉफी जैसी चीज़ें भी शामिल हैं। ये जो चीज़ें हैं आपको अपने साथ कैरी करनी ही करनी है। अब हम बात करते हैं मोबाइल टावर को लेकर कि हमारे पास कौन सी सिम होनी चाहिए। तो बीएसएनएल, एयरटेल या जियो के सिम के टावर आपको हमेशा मिलते रहेंगे। कॉलिंग करने की सुविधा आपको आसानी से मिल जाएगी। अब बात करते हैं चारधाम यात्रा पर एटीएम की सुविधा कैसी रहने वाली है, यानी कि हम यात्रा पर कैश कितना लेकर जाएं। गौरीकुंड से लेकर केदारनाथ मंदिर तक के सफर में सारा रास्ता पहाड़ियों और घाटियों से होकर गुजरता है, तो रास्ते में आपको कहीं भी एटीएम देखने को नहीं मिलेगा। जब आप टेम्पल पहुंच जाएंगे तो वहां पर आपको एच डी एफ सी का एकमात्र एटीएम मिलेगा, तो आप अपनी यात्रा के समय थोड़ा बहुत कैश साथ में लेकर जरूर चलिएगा। अब बात कर लेते हैं पैदल ट्रैक कैसे करें। तो आप अर्ली मॉर्निंग तीन से पाँच बजे तक ट्रैक स्टार्ट कर दें ताकि आप टेम्पल बारह से दो बजे तक पहुंच जाएं। दूसरी बात, आप ट्रैक आराम आराम से रेस्ट लेकर ही करें। अब एक ज़रूरी बात जिसे सबसे ज़्यादा सवाल पूछते हैं कि क्या हम रात में भी पैदल ट्रैक स्टार्ट कर सकते हैं, तो इसका आंसर है नहीं। आप शाम को चार बजे के बाद गौरीकुंड से बाबा केदारनाथ के लिए पैदल ट्रैकिंग नहीं कर सकते, क्योंकि गौरीकुंड में बैरिकेडिंग लगा दी जाती है और आगे जाने की परमिशन नहीं दी जाती है। इसके अलावा आप केदारनाथ से लौटते समय रात में पैदल ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। दोस्तों, अगर मुझसे कोई भी सामान छूट गया है तो आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने सभी आपको बता दी हैं। तो यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट बातें थी जो आपको यात्रा करने से पहले जाननी ज़रूरी थी। इसके अलावा अगर आप पहली बार केदारनाथ की यात्रा पर जा रहे हैं तो आपको वहाँ पर किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, तो इस पर भी डिटेल वीडियो मैंने चैनल पर अपलोड कर दिया है। अगर आप बाबा केदारनाथ की यात्रा पैदल नहीं करना चाहते तो उसके लिए आपके पास पांच ऑप्शंस होते हैं अपनी यात्रा को पूरा करने के लिए। ये सारी बातों को जानने के लिए आप अन्य वीडियो भी देख सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट या सवाल है तो आप मुझसे कमेंट करके अपने सवाल पूछ सकते हैं, मैं वहीं पर आपको आंसर कर दूंगा। ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप किसी दूसरे वीडियो में खो जाए उससे पहले yatra jeevan चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो, तो उसका फ़ायदा आपको सबसे पहले मिले। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नई यात्रा के साथ, एक नई जानकारी के साथ। आपकी यात्रा मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत, हर हर महादेव।